सोलन में मंत्री राजीव सेजल ने प्रतीबहाओं को किया सम्मानित स्वारा प्रतीब्धा समान समारोह का आईजन किया गया कारिकरम ने समाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री राजीव सेजल बतार मुखे अतिती उपस्तित रहे इस दोरान विभिन प्रतियोगिताओं सहित ABVP द्वारा करवाई जाने वाली समाने ग्यान प्रतियोगिताओं में अवल रहे मिधावियों को समाजिक नियाए एवम अधिकारिता मंतरी राजीर सहजल ने सम्मानित किया इस कारेक्रम का मुख्य उदेश युवाओं में रशनात्मक प्रदान करना रहा साथ ही उन्हें आगे बढ़ने के लिए प्रेदित करना रहा इस दोरान प्रदेश महिलाएं आयो की अधिक्ष्टा डेजी ठाकुर भी उपस्तित रहे समाजिक नियाए एवम अधिकारिता मंतरी राजीर सहजल ने कहा कि अखिल भार्थी विद्यार्थी परिशत सदा से ही समाजिक सरोकार के मुद्दे से जुड़ा रहा है वे समय समय पर जनहित के कारियों को करता रहा है उन्होंने कहा कि इस तरह के कारिक्रमों से रचनात्मक देश प्रेम समाजिक विरोध्वी गतिवीदियों से दूर होने की भावना पैदा होती है उन्होंने अधिक से अधिक युवाओं से इस संग्ठन से जुड़ने की बात कही वे देश विरोध्वी संग्ठनों से दू बनने की बात कही ताकि देश विरोधवी गतिवीदियों की ओर जा रहे युवा पत भरष्ट ना हो ऐसी जो विचारधारा हैं इस देश के अंदर भारत के टुकड़े होंगे इंशालला इस परकार के नारे लगाने वाले जो लोग हैं और ऐसे लोग जिन संगठनों के साथ जुड़े हैं ऐसे संगठनों के साथ जो है हमारे छातरों का जुड़ना ना हो इस देश के जो प्राचीन संस्कृती है इस संस्कृती से संबंदी जो स्रेश्ट संस्कार हैं वो छातरवर्ग को मिलें और छातरवर्ग सशचत रूप से अपनी भूमी का इस देश के लिए इस समाज के लिए अधा करें तो इस भावना के साथ जो है विदार्थी परशेद काम कर रही है और अनेक कारेक्रमों का योचन समय समय पर विदार्थी परशद के द era जो होता है चाहे वो रक्टदान शीवर हैं चाहे वो लिक्षा सोननिकाई को इस रिष्ट कारिक्रम के आज़न के लिए अपनी और से बहुत बहुत पताई देता।